हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल मरीन वर्ड में दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा जोएंट लाइफ इंसुरेंस पॉलसी क्या है और इसे जुड़ी सारी जानकारी में आप लोगों को इस वीडियो में दूँगा दोस्तो वीडियो मागे बढ़ने से पहले मैं आप से रिक्वेश्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा और अगर ये वीडियो अचा लगे तो इसे से जरू किजेगा तो चली दोस्तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो एक Life Insurance Policy किसी भी व्यक्ति के जीवन के वित्तिय लक्षियों यानि की Financial Goals को स्रुक्चित करने में काफी साहता करते हैं Life Insurance लेने वाले व्यक्ति की अगर मृत्यू हो जाती है तो इस मामले में उसके परिवार को Financial Assistance प्रोवाइट की जाती है दोस्तो जेनरेली एक Life Insurance Plan के द्वारा केवल एक ही व्यक्ति को Life Insurance Policy का Benefit प्रोवाइट किया जाता है हाला कि समय के साथ साथ एक फैमली को Comprehensive Cover की आवेशिकता हुई है इसी कारण ऐसे Insurance Product मार्केट में आने लगे हैं जो Joint Life Insurance Policy का Benefit प्रोवाइट करती है इस प्रकार की योजनाएं खासकर Couples के वीच में काफी ज्यादा पॉपुलर है इस Policy के माध्यम से एक ही Policy में दो व्यक्तियों को Life Insurance Cover प्रोवाइट किया जाता है दोस्तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को Joint Insurance Policy के वारे में विस्तार से बताऊंगा इसलिए इस वीडियो को अंतक जरू देखेगा दोस्तो Joint Life Insurance Policy दो लोगों को Life Insurance Cover प्रोवाइट करती है Joint Life Term Insurance Policy के लिए प्रीमियम का पेमेंट एक निश्चित टाइम डियूरेशन तक जोइन्ट रूप से दोनों इंस्यूर्ड व्यक्तियों के दोरा किया जाता है इस Insurance Policy में पेमेंट दोनों में से किसी की पहली मृतियों के आधार पर किया जाता है अगर दोनों पॉलिशी धारकों में से किसी एक की मृतियों हो जाती है तो दूसरे पॉलिशी धारक को इंस्यूर्ड इंस्यूर्ड की रासी का भुगतान किया जाता है दोस्तों हाला कि दोनों insured व्यक्तियों में से किसी एक की भी मिर्ती होने पर policy समाप्त हो जाती है यदि जीवित policy धारक life insurance policy coverage का benefit आगे भी उठाना चाता है तो उसे एक नई life insurance policy करीदनी होगी एक joint life insurance policy में दोनों policy धारक इसके मालिक होते हैं और दोनों ही इसके बेनिफीसिरी होते हैं दोस्तों अब हम जॉइंट लाइफ इंसुरेंस पॉलिसी कितने परकार के होते हैं इसके बारे में चर्चा करेंगे Joint Term Insurance Plan दो तरीके का होता है पहला है Joint Life Term Plan और दूसरा है Joint Indoorment Plan दोस्तों बात करें Joint Life Term Plan की तो एक Joint Term Plan में Life Term Plan की सभी विशेस्ताई होती है इसमें सिर्फ अंतर ये होता है कि एक व्यक्ति के बज़ाए इसमें दो लोगों को कबर प्रोवेड किया जाता है पॉलिसी के निर्धारित अबधी तक दोनो पॉलिसी धारकों के द्वारा एक ही प्रीमियम का पेमेंट किया जाता है यदि पॉलिसी डूरेशन के द्वारान दोनो पॉलिसी धारकों में से किसी एक की मृतिव हो जाती है अब अगर जीबीद बचे हुए पॉलिसी धारको आगे के लिए कवरिज की आवसकता होती है तो उसे एक नई लाइफ इंसुरेंस पॉलिसी खरिदनी की आवसकता होती है दोस्तों, बात करें जॉइंट इंडॉंमेंट प्लाइन की तो जॉइंट इंडॉंमेंट प्लाइन एक पोलिसी धारको बीमा कभर के साथ-साथ इनल्वेस्टमेंट की भी सुविधा प्रदान करती है, ये योजना एक निश्चित आवधी के लिए होती है, जिसमें पोलिसी duration के समाप्थ होने के बाद वीमा कमपनी पॉलिसी धारको एक निश्चित रासी का भुखतान करती है जिसे बंदोबस्ती यानि की इंडॉमेंट कहा जाता है यह योजना पॉलिसी अबदी के समाप्थ होने पर दोनों पॉलिसी धारको को एक निश्चित इंडॉमेंट रासी का भुखतान करती है अगर दोनों पॉलिसी धारकों में से किसी एक की मिरती हो जाती है तो इसी सिती में भी जीवित पॉलिसी धारको इंडॉमेंट रासी का भुखतान किया जाता है दोस्तों अब हम joint life insurance policy के benefits के बारे में चर्चा करेंगे अब हम ये देखेंगे कि ऐसे कौन-कौन से factors हैं जो joint life insurance policy को एक आकरसक plan के रूप में परसूत करते हैं तो चलिए joint life insurance policy के क्या-क्या benefits है इसके बारे में हम विस्तार से चर्चा करते हैं दोस्तों इसका सबसे बड़ा benefit ये है कि इसमें low premium होता है दोस्तों joint life insurance policy आपको कम और किफाईती premium दर पर उपलब्ध होती है इसका कारण ये है कि joint life insurance policy में दो लोग एक साथ premium का पेमेंट करते हैं जो single life insurance policy के तुलना में काफी कम होता है दोस्तों इसका सबसे बड़ा benefit ये है कि इसमें आपको supplementary income मिलते है दोस्तों कुछ joint life insurance policy दारक को एक regular income का भी benefit प्रवाइड करते हैं जब दोनों policy दारक में से किसी एक की भी मिरती हो जाती है तो जीबित बचे policy दारक को death benefit के अलावा एक regular income कुछ महिनुत तक के लिए प्रवाइड किया जाता है ये extra income परिवार को परिवार की financial security प्रवाइड करता है दोस्तों इस योजना का तीसरा सबसे बड़ा benefit ये है कि इसमें आपको financial security मिलती है दोस्तों joint life insurance policy कापल्स के लिए एक फाइदेमंद life insurance policy हो सकता है इससे आप अपने परिवार की financial security को और अधिक मजबूत कर सकते हैं किसी भी दुरभागेपुर्ण घटना में अगर एक साथी की मिरती हो जाती है तो उस सिती में इस योजना के द्वारा परिवार की अन्य liabilities को आप आसानी से पूरा कर सकते हैं दोस्तों इस योजना का चौथा सबसे बड़ा लाव है income tax benefit दोस्तों joint life insurance policy आपको income tax benefit भी प्रवाइड करती है इस life insurance policy के मात्यम से आप income tax act 1961 की धारा एटी सी के तहत दिये गए प्रीमियम पर आप tax benefit के लिए eligible हो जाते हैं इसके अलावा income tax act 10D के तहत beneficiary को मिलने वाला death benefit भी tax free होता है दोस्तों joint life insurance policy ऐसे व्यक्तियों को खरीदनी चाहिए जिनके life partner उन पर आसित है आप joint life insurance policy खरीद कर अपने life partner को आपके न रहने पर extra financial assistance प्रवाइड करने का आप अपना वाइदा पूरा कर सकते हैं दोस्तों ये life insurance policy एक परकार से लागत प्रभावी भी है यानि कि cost effective है क्योंकि single policy में policy धारक को single premium का payment करना पड़ता है जो तुलनात्मक रूप से अधिक होता है joint premium के माध्यम से आप अपने premium को कम करने के साथ साथ अपने coverage को अपने आसरीत जीवन साथी तक बढ़ाखर और अधिक benefit आप प्राप्त कर सकते हैं इसलिए अगर आप साधी सूद हैं तो आपके लिए joint life insurance policy खरीदना लाबदायक होने के साथ साथ जरूरी भी है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने जाना joint life insurance policy क्या है और इसकी बारे में मैंने आप लोगों को इस वीडियो में डिटील से बताया है अगर यह वीडियो आपको पसंदाया है तो अबने फ्रेंट सागे से जरूर सेयर करें और हमें comment box में comment करके बता हैं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा मिलते हैं अगले वीडियो में किसी एने टॉपिक के साथ तब तक के लिए धन्यवाद अबने अगर बताया है